हाई गाईज वाट्स अप एंड बेलकम गाईज आज हम स्नाफ सीड अप्लिकेशन के अंदर कुछ इस तरह से फोटो डिंग करने वाले हैं जो देखने में काफी कमाल लग रही है तो गाईज वीडियो को फटा फट लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्स है कि वाई सबसे पहले हम इसनेफ सीड अप्लिकेशन के अंदर जाएंगे यहां से प्लस वाँприक आईकॉन पर जाकर यहां से फोटो को और कर लेंगे जो भी हमें एडिट करना है एथ यहां से हम सब से पेले जाएंगे pencil वाली आइकवन पर एठ या जाएंगे हम black and white वाले option पर एठ पर यहां से bright को select करके done करदेंगे एठ यहां से जाएंगे cross the while आइक उपर यहां से view existed में जाएंगे यहां से black and white को select करके इसे हम invert कर देंगे इसके opacity को पूरा zero कर देंगे इस प्रकार face से इस वाली effect को remove कर लेंगे मैं फटा-फट कर ले रहा हूं आप भी कर लीजिएगा बहुत आसान है अपने hand and face से इसे remove कर लेना होगा इसे इतना करने के बाद आपको यहां से कर देना होगा done and चले जाना होगा back and फिर से जाएंगे pencil वाल एकान पर and जाएंगे curve tool वाले option पर and यहां से red color को लेंगे and इसके curve line को पूरा minus कर देंगे and जाएंगे फिर से color वाले option पर and blue को लेंगे and इसके curve line को इस तरह से हम बढ़ा लेंगे and कर देंगे done and जाएंगे हम view image पर and यहां से हम लेंगे curves and brush को लेंगे and इसे invert कर देंगे and इसके अपस्टी को पूरा minus कर देंगे zero and इसे face से remove कर लेंगे कराम से करना बहुत आसान है जाए इसे अपने hand and face से remove कर लेंगे जहां में यह effect नहीं चाहिए so जितना करने के बाद आपको यहां से done कर देना होगा और बैका जाना होगा and फिर से जाएंगे हम pencil वाले icon पर and यहां से जाएंगे हम wignet वाले option पर and यहां से हम इसके outer brightness को कम कर देंगे and inner brightness को इस परकार बढ़ा लेंगे लगवग 62 के आसपास बढ़ा लेंगे and कर देंगे done and फिर जाएंगे हम pencil वाले icon पर and इस बढ़ जाएंगे double exposure वाले option पर and यहां से add वाले option पर जाएंगे and अपने png को add करेंगे png को link description box में मिल जाएगा यहां से जाएंगे हम beach वाले option पर and इसे हम add कर देंगे and फिर इसे photo के हिसाब से adjust करके यहां से हम done कर देंगे and जाएंगे हम view image पर and इहां से हम इसके double exposure को लेंगे and brush को लेंगे and यहां से invert कर देंगे and size को zero करके इसे हम face and hand से remove कर लेंगे so guys यतना करने के बाद आपको यहां से done कर देना है and चले जाना है back and फिर से जाएंगे and pencil वाल एकॉन पर and double exposure पर इस बार हम फिर से दुबार आवा दूसरी png add करेंगे and butterfly वाली png and इसे हम कर देंगे lighten and इस परकार इसे adjust कर देंगे photo के हिसाब से and कर देंगे done guys हमारी photo फूरी तरह से edit हो गई है देखिए कितना गजब लग रहा है so guys video का फड़ा फट लाइक कर दू